Hello guys, welcome back to my channel. This is Suprabha and you are watching be stylish be happy. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पफ स्लीव्स का स्टिचिंग बहुत ही इजी वे में। स्लीव्स मैंने कट करके ले लिया है। स्लीव्स के नीचे साइड में मैं इलास्टिक लगाने वाली हूँ और स्लीव्स पे जो मार्क किया है आपको एक बार दिखा देती हूँ ताकि आपको और अच्छे से आइडिया आ जाए। ये देखिए स्लीव्स का सेंटर मार्क है, इस साइड सिक्स इंच और इस साइड भी सिक्स इंच, मतलब ये पूरा है ट्वेल्व इंच। ये मैंने प्लेट्स के लिए लिया है। आप चाहिए तो four inch, five inch, six inch आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। आपको जितना प्लेट चाहिए उतना ले सकते हो, लेकिन सिक्स इंच काफी हो जाएगा। ऊपर के साइड स्ट्रेट लाइन लेना है और उसके बाद जैसे आप नॉर्मल स्लीव्स का कटिंग करते हो वैसे ही करना है, कुछ डिफरेंस नहीं है। मार्जिन मैंने डेढ़ इंच ले लिया है, ये भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। और मेरा आर्मोल राउंड है टोटल एटीन इंच, उसका हाफ होता है एट इंच, तो ये एट इंच आना चाहिए। तो ये हो गया आ, मार्क स्लीव्स पे जो मैंने किया था। अभी मैं इसका स्टिचिंग बताती हूँ कैसे करते हैं। ये देखिए स्लीव्स का उल्टा साइड है और ये सीधा साइड है। तो अभी नीचे से थोड़ा सा मार्जिन लेके हम स्टिच करके ले लेते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं लेना है मार्जिन, एकदम थोड़ा सा ही लेना है। और पफ स्लीव्स में ना फ्रेंड्स लाइनिंग नहीं डालना है क्योंकि पफ अच्छे से नहीं आएगा, इसका इसका जो लुक रहता है पफ स्लीव्स का वो बिल्कुल नहीं आएगा। तो ये देखिए मैंने नीचे साइड फोल्ड करके स्टिच करके ले लिया है। ये देखिए इलास्टिक है, एकदम लास्ट साइज है, ऐसे वाला इलास्टिक लगाने आपको स्लीव्स में। और इलास्टिक कितना लेना चाहिए मैं आपको बताती हूँ। जो भी आपका स्लीव्स राउंड है उतना ही आपको इलास्टिक लेना है फ्रेंड्स, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। अगर उससे अगर एक इंच कम लिए तो भी चलेगा, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं लेना है। तो अभी ये कहाँ पे स्टिच करना है, कैसे लगाना है दिखाती हूँ मैं आपको। जो आपका स्लीव्स का नीचे साइड है उसे वन इंच छोड़ के आपको ऊपर साइड लगाना है। ये देखिए ऐसे तो मेरे स्लीव्स में बॉर्डर है वन इंच का, तो मुझे मेजरमेंट करने की जरूरत नहीं है। उसके ऊपर मैं ये लगा रही हूँ इलास्टिक। ये देखिए अगर आपके स्लीव्स में ऐसे बॉर्डर वगैरह कुछ भी नहीं है, ऑल ओवर सेम प्रिंट है, तो आप वन इंच मेजरमेंट करके ले लीजिएगा, फिर उसके ऊपर ये लगा दीजिए। आप चाहिए तो डेढ़ इंच भी ले सकते हो। और ये इलास्टिक फ्रेंड्स आपको थोड़ा खींच खींच के स्टिच करना है। इससे क्या होता है, गैदर्स इसमें अच्छे से आ जाएंगे। आप जितना ज्यादा खींचोगे उतना ज्यादा गैदर्स इसमें आएंगे, तो इसका लुक बहुत अच्छे से आएगा। ये देखिए मैं कैसे लगा रही हूँ, वन इंच छोड़ के उसके ऊपर लगा रही हूँ, मतलब जो मेरा बॉर्डर है उसके ऊपर लगा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स लगाने के बाद इसका लुक कितना अच्छा लग रहा है।
और थोड़ा एक्स्ट्रा हो गया था इलास्टिक, वो मैंने कट करके ले लिया है, क्योंकि हम खींच के लगाते हैं तो कभी कभार ज़्यादा कम हो जाता है, तो आपको कट करके लेना है।
तो अभी ये देखिए, जो भी हमने मार्क किया था ऊपर साइड, उधर हम एक बड़ा स्टिच डाल देंगे। तो ये स्लीव्स मैंने एक ऑलरेडी रेडी करके ले लिया था, सेम ऐसे अभी रेडी करना है और एक स्लीव्स को। तो ये देखिए मैं बड़ा स्टिच डाल रही हूँ अभी।
जो भी हमने मार्क किया था बोथ साइड सिक्स इंच सिक्स इंच, उससे आपको और एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है फ्रेंड्स बोथ साइड, क्योंकि हम ये हाथ से गैदर्स करेंगे इसलिए। और ये जो स्टिच हमने किया है दोनों साइड थोड़ा सा थ्रेड एक्स्ट्रा छोड़ना चाहिए, क्योंकि जब भी हम इसको खींचेंगे गैदर्स करने के लिए तो आसानी रहेगा। ये देखिए थ्रेड मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा छोड़ दिया है, अभी मैं इसको गैदर्स करूंगी। ये देखिए हल्के हाथों से खींचना है तो ये अपने आप गैदर्स बनते जाएंगे, कोई झंझट नहीं है फ्रेंड्स इसमें, बहुत ही आसान है ये। ये देखिए बोथ साइड करना है ऐसे ही सेम गैदर्स लेना है, फिर उसके बाद उसको थोड़ा सा सेट करना है, गैदर्स सेम दिखना चाहिए इसलिए दोनों साइड गैदर्स बनाना है फ्रेंड्स। ये देखिए ये मैं गैदर्स बना रही हूँ, ये देखिए हो गया गैदर्स, इसका लुक देख सकते हो। और उसके बाद ऐसे फोल्ड करना है, तो फोल्ड करके आपको मेजर करना है, जो भी आपका आर्मोल राउंड है उसका हाफ ये आना चाहिए। ये देखिए डेढ़ इंच तो मार्जिन है, वो मार्जिन छोड़ के जैसे कि मेरा आर्मोल राउंड है एटीन इंच, उसका हाफ होता है एट इंच, तो ये एट इंच आना चाहिए। अभी हम मेजर करके देखते हैं सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि कभी कभार गैदर्स लेने में ज़्यादा कम हो जाता है, तो इसलिए एक बार चेक करके लेना है। अगर आप beginners हो तो आपको ये सब बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा एट इंच सही से आ रहा है, तो अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, तो आराम से हम अभी इसको ब्लाउज में अटैच कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स अभी हम ये दोनों स्लीव्स रेडी हो गए। अभी अभी इसके बाद ब्लाउज में कैसे अटैच करना है मैं भी आपको दिखाती हूँ। बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ वैसे ही फॉलो करिएगा। तो ये देखिए गाइस आर्मोल राउंड है, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट मैंने दोनों ज्वाइन करके ले लिया है। स्लीव्स पे मैंने सेंटर मार्क किया है और ब्लाउज का सेंटर मार्क और स्लीव्स का सेंटर मार्क सही से रखना है। फिर उसके बाद आपको मेजर करके देखना है कि ये सही से बैठ रहा है कि नहीं है। ऐसे तो हमने भी प्लेट्स डालने के बाद स्लीव्स का मेजरमेंट ले लिया था, ये सही से आ रहा था। अगर आप beginners हो तो आपको ऐसे करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब भी आप स्टिच करने बैठोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देखिए दोनों साइड से मैंने मेजर करके ले लिया, ये एकदम सही से आ रहा है फ्रेंड्स।
लेकिन फिर भी कभी कभार क्या होता है, ज़्यादा कम हो जाता है। अगर आपको लगा स्लीव्स थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, अभी थोड़ा बड़ा लग रहा है, तो आप एक आधी प्लेट्स ले सकते हो दोनों साइड में, फिर उसके बाद वापस मेजर कर ले लेगा। अगर आपको लग रहा है ये कम पड़ रहा है तो बीच में जो गैदर्स है इसको थोड़ा सा लूज करना है, इससे ये सही से बैठ जाएगा फ्रेंड्स। अभी इसका स्टिचिंग का मेथड बताती हूँ। जब भी आप स्टिच करोगे तो कौन सा भी स्लीव हो आपको सेंटर से स्टार्ट करना है। तो ये क्या होता है, अच्छे से बैठ जाता है। मतलब देखिए ये सेंटर से स्टार्ट करके फिर एक साइड कंप्लीट करना है, फिर उसके बाद वापस इस सेंटर से इधर तक स्टिच करना है। इससे स्लीव्स में कभी प्रॉब्लम नहीं आता, एकदम आसानी से बैठ जाता है। आप चाहिए तो ऐसे पिंस लगा के फिर स्टिच कर सकते हो अगर आप beginners हो तो। मुझे आदत है इसलिए मैं पिनअप नहीं कर रही हूँ, ऐसे ऐसे ही स्टिच कर दूंगी मैं। अभी देखो मैंने सिलना स्टार्ट कर दिया है, सेंटर से ही स्टिच कर रही हूँ मैं। फर्स्ट एक साइड कंप्लीट कर लूँगी, एक साइड फ्रंट साइड में लगा रही हूँ फर्स्ट, फिर उसके बाद और एक साइड कंप्लीट कर लूँगी। इससे क्या होता है, एकदम सही से बैठ जाता है। और ये बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स puff sleeves का। आप beginners हो तो प्लीज़ ये ट्राई करके देखना। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट थ्रू मुझे पूछ सकते हो, क्योंकि इलास्टिक वाला puff sleeves है तो इलास्टिक डालने के बाद ये नीचे साइड अपने आप गैदर्स बन गए और ऊपर साइड भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, एकदम आसान मेथड है। बड़ा स्टिच डालना है, फिर उसको हल्के हाथों से खींच के गैदर्स करना है। तो इसमें आपको प्लेट प्लेट्स लेने का टेंशन नहीं है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल तरीका है ये, आप ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको कुछ रिक्वेस्ट है तो भी आप भेज सकते हो, मैं पूरा कोशिश करूंगी आपका रिक्वेस्ट पूरा करने की। ये देखिए स्लीव्स अटैच होने के बाद इसका लुक, और मैंने पूरा ब्लाउज रेडी करके ले लिया है। ये फोर टक्स ब्लाउज है। सिंपल ब्लाउज को भी आप ऐसे अच्छा लुक दे सकते हो, ऐसे डिजाइनर स्लीव्स बना के। देखिए इसका लुक बहुत ही प्यारा लग रहा है। हमने सेंटर में इतना ही फ्रील्स लिया है, लेकिन इसका लुक पूरे स्लीव्स में आ रहा है फ्रेंड्स, फ्रील वाला देखिए। और बीच में मैंने कॉन्ट्रास्ट कलर का डोरी का मैंने फ्लावर बना के लगा दिया है, जो कि साड़ी में है, कलर है। और पूरा नेक पे मैंने वही कलर का पाइपिंग किया है। ये पहनने के बाद कैसा लगता है इसका लुक मैं जल्दी ही शेयर करने वाली हूँ। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना। अगर आप मेरे चैनल पे नए तो प्लीज़ subscribe कर देना और bell icon को भी hit कर देना, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।